एक बार फिर चर्चा में आए हैं वरुण गांधी। अपनी ही सरकार की नीतियों को लेकर ट्विटर और सोशल मीडिया को घेरते रहने वाले बीजेपी के सांसद वरुण गांधी ने अब चिट्ठी पॉलिटिक्स शुरू कर दी है, लेटर पॉलिटिक्स। जी हां, ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि यूपी में निकाय चुनाव से पहले वरुण गांधी ने सीएम योगी आदित्यनाथ को पत्र लिखा है और पत्र लिखकर बड़ी मांग की है। वरुण गांधी ने अपने पत्र में किसानों के लिए मांग उठाई है। बीजेपी के सांसद से अपने पत्र में बारिश से फसलों के नुकसान का भी मुद्दा उठाने की बात कही गई है। आपको बता दें कि वरुण गांधी अपनी ही पार्टी के खिलाफ कई मौकों पर बोलते हैं, मोर्चा खोले नजर आते हैं। वहीं कई बार ऐसे बयान भी दे जाते हैं जिस वजह से एक तरफ विपक्ष बीजेपी पर हमला करता है और दूसरी तरफ अपना भी नुकसान होता है। चर्चा तो ऐसी भी चल रही थी कि 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले वरुण गांधी Congress या किसी और पार्टी में शामिल होंगे। लगातार हमने आपको खबरें दिखाई थी। हालांकि इस पूरे मामले पर वरुण गांधी ने कुछ नहीं कहा, इसलिए फिलहाल ये मामला शांत है, लेकिन ये इस चर्चा की अग्नि अभी तक शांत नहीं हुई है। आइए अब आपको बताते हैं कि सीएम योगी को पत्र लिखकर वरुण गांधी ने क्या कुछ कहा है, विस्तार से समझिए। दरअसल उत्तर प्रदेश के तमाम इलाकों में बेमौसम हुई बारिश के कारण खेतों में खड़ी फसल बर्बाद हो गई है। ऐसे में बीजेपी सांसद वरुण गांधी ने अपनी लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले तमाम इलाकों में फसल खराब होने का हवाला देकर सीएम योगी को पत्र लिखा है और किसानों के हुए नुकसान का सर्वे कराकर किसानों को मुआवजा देने की मांग की है। अपनी चिट्ठी के माध्यम से वरुण गांधी ने अपने संसदीय क्षेत्र में बेमौसम बारिश से किसानों के हुए नुकसान का मुद्दा उठाया है। इसके साथ ही सीएम योगी से अपील भी की है कि किसानों को हुए नुकसान का आकलन कर उन्हें उचित मुआवजा दिलाया जाए। इधर वरुण गांधी ने अपनी चिट्ठी में लिखा है कि आपको अवगत कराना है कि मेरे लोकसभा क्षेत्र पीलीभीत बहेड़ी में लगातार हो रही बेमौसम मूसलाधार बारिश के कारण किसानों की गेहूं की फसल के साथ साथ अन्य फसलों को काफी नुकसान हुआ है। खासतौर पर गेहूं की फसल पूरी तरह से नष्ट हुई है, जिसकी वजह से अन्नदाता के ऊपर आर्थिक संकट है और इस दैवीय आपदा के कारण किसानों को आर्थिक और मानसिक नुकसान पहुंचा है, जिसकी वजह से अन्नदाता बर्बादी के कगार पर है। इस स्थिति में किसानों के नुकसान का उचित आकलन कर जल्द से जल्द मुआवजा देने पर कार्रवाई की जानी चाहिए, जिससे कि उन्हें राहत मिले। ये सारी लाइनें वरुण गांधी ने सीएम योगी को लिखी। सीएम योगी से उन्होंने अपील की है कि जिम्मेदार अधिकारियों को निर्देश दिया जाए कि किसानों के हुए नुकसान का आकलन करें। उन्होंने चिट्ठी में यह भी लिखा कि मेरा आपसे आग्रह है कि इस दैवी आपदा का तत्काल संज्ञान लेते हुए मेरे लोकसभा क्षेत्र यानी पीलीभीत और बहेड़ी में जहां-जहां बारिश और ओलावृष्टि हुई है वहां किसानों के नुकसान का आकलन किया जाए और उन्हें तुरंत मुआवजा दिलवाने के लिए संबंधित अधिकारियों को निर्देश दिया जाए।
सांसद वरुण गांधी ने पीलीभीत के जिलाधिकारी प्रवीण कुमार लक्षकार के नाम भी खत लिखा है। यानी अब वरुण गांधी चिट्ठी पॉलिटिक्स कर रहे हैं। चिट्ठी के जरिए वरुण ने डीएम को दिशा निर्देश भी जारी किए और तमाम एसडीएम को तहसील क्षेत्रों में किसानों की फसल के हुए नुकसान का आकलन करने की जिम्मेदारी भी दी जाए, ऐसी बात उन्होंने चिट्ठी में लिखी। जल्द से जल्द सर्वे का काम पूरा कराकर किसानों को मुआवजा दिलाने के लिए कदम उठाया जाए, ये बात भी उन्होंने डीएम को लिखी है अपने इलाके के। चिट्ठी पॉलिटिक्स की चर्चा हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आपको याद होगा कि इससे पहले वरुण गांधी ने रेल मंत्री को चिट्ठी लिखी थी। अभी हाल ही में वरुण गांधी ने अपने संसदीय क्षेत्र की बीसलपुर रेलवे स्टेशन के समीप स्थित कोयला डेपो को हटाने की मांग की थी और बीजेपी सांसद ने रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव को पत्र में लिखा था कि मेरे संसदीय क्षेत्र जनपद पीलीभीत के मोहल्ला हबीबुल्ला खां गांधीनगर कॉलोनी बीसलपुर में रेलवे स्टेशन है और उसके ठीक बाद कोयला उतारने का कार्य भी यहां होता है, जिससे कि कोयले की धूल हवा में उड़कर लोगों के घरों में जाती है। घरों की छत काली होने की वजह से मोहल्लों में बुजुर्ग और बच्चे अस्थमा के पेशेंट होते जा रहे हैं। मेरा आपसे आग्रह है कि उपरोक्त समस्या को गंभीरतापूर्वक देखते हुए कोयले उतार का कार्य बंद करवाने हेतु संबंधित को निर्देशित करने का कष्ट करें। ये उनकी चिट्ठी थी उस वक्त रेल मंत्री को। चिट्ठी पॉलिटिक्स को लेकर कितने सक्रिय सांसद वरुण गांधी दिख रहे हैं, इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं। आपको ये भी बता दें कि सांसद वरुण गांधी अक्सर जरूरतमंद लोगों की मदद करते भी दिखाई पड़ते हैं, कोई पहला मौका नहीं है। सांसद वरुण गांधी ने किसानों या नौजवानों की आवाज उठाई है, वो इन्हीं मुद्दों पर अपनी ही पार्टी को घेरते अक्सर दिखाई पड़े हैं। इससे पहले भी वरुण गांधी समय समय पर गरीब तबके के लोगों के साथ खड़े होकर बेरोजगारी जैसे तमाम मुद्दे पर अपनी ही सरकार की नीतियों पर सवालिया निशान खड़े करते नजर आए हैं। अक्सर हमने आपको खबरें दिखाई हैं। ये कोई पहला मौका नहीं है जब वरुण ने किसानों की आवाज उठाई हो। इससे पहले भी किसानों के हक में वो बोलते आए हैं। किसान आंदोलन हुआ, लखीमपुर खीरी में हुए थार कांड को अगर आप याद करें तो इसे लेकर उन्होंने सीधे पीएम मोदी को चिट्ठी लिख दी थी। इसमें उन्होंने ये भी कहा था कि वरिष्ठ पदों पर कोई नेताओं ने आंदोलन कर रहे किसानों के खिलाफ भड़काऊ बयानबाजी की, जिसकी वजह से लखीमपुर खीरी में तीन अक्टूबर की यह बड़ी घटना हुई। आपको याद होगा लखीमपुर खीरी में जब किसानों की मौत हुई थी और हिंसा के बाद, और वरुण ने किसान आंदोलन के दौरान मृतक किसानों के परिजनों को एक एक करोड़ रुपए मुआवजे की मांग भी की थी और इसके लिए उन्होंने सीधे पीएम को चिट्ठी लिख दी थी। अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव से पहले वरुण गांधी खासा सक्रिय दिख रहे हैं, क्योंकि पिछले दिनों वरुण ने यह भी संकेत दिए थे कि वो अगले साल होने वाला लोकसभा चुनाव पीलीभीत से ही लड़ने जा रहे हैं। वरुण गांधी जनहित से जुड़े मुद्दों को उठाते हैं, अक्सर चर्चा में होते हैं और अपनी ही सरकार पर हमलावर दिखाई पड़ते हैं। मुद्दा चाहे बेरोजगारी का हो, सरकारी विभागों में रिक्त पड़ी नौकरियों का हो या फिर ट्वीट आ, किसी आ, मुख्य विषय पर करना हो, वरुण गांधी सबसे आगे दिखाई पड़ते हैं। भाषणों के भी जरिए अक्सर वो इन मुद्दों को उठाते हैं और इसके साथ ही वरुण गांधी अक्सर मुश्किल की घड़ी में लोकसभा क्षेत्र की जनता के साथ भी नजर आते हैं। उसी कड़ी में ये कहा जा रहा है कि किसानों के लिए जो उन्होंने पत्र लिखा है ये उनके इसी स्वभाव के बाद है। वरुण गांधी के सियासी बयानों से सवाल उठता रहा है कि क्या 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी का साथ छोड़ देंगे वरुण गांधी?
वरुण गांधी के बयानों पर बीजेपी ने भी अभी फिलहाल चुप्पी साध रखी है। वहीं उनकी मां मेनका ने वरुण गांधी का बचाव जरूर किया था। maneka gandhi ने कहा था कि वरुण कोई अग्रेसिव नहीं है, उनकी तरफ से कोई विवादित बयान नहीं दिया गया है, वो तो सिर्फ ट्विटर पर लिखते हैं। फिलहाल वरुण गांधी एक बार फिर चर्चा में हैं और वजह है उनकी चिट्ठी, जो कि इस वक्त किसानों के संदर्भ में है। अपनी सरकार पर हमलावर रहने वाले वरुण गांधी अक्सर चर्चा में होते हैं और इस बार उनकी लेटर पॉलिटिक्स चर्चा का विषय बनी है।
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें Amar Ujala, channel सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एचडी क्वालिटी में।